नमस्कार मित्रों, आप सभी का स्वागत है। मुझे आशा है आप लोग सकुशल मंगल से होंगे। मैं Acharya Aekdev आज रोज की तरह Dainik rashifal बताने जा रहा हूं। और आज आ, आपको 28 तारीख 28 अगस्त 2023 शुक्ल पक्ष के सावन मास की सावन मास शुक्ल पक्ष के अंतिम सोमवार है। ये अंतिम सोमवारी व्रत है सावन मास की। और आज पूरे जानकारी रोज की तरह दूंगा, क्या करना है क्या नहीं करना है। विषय पे जाने से पहले अगर चैनल को सब्सक्राइब ना किए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को दबा दीजिए और वीडियो अच्छा लगे तो अपने मित्रों को भी शेयर करें, स्किप करके ना देखें। और विषय पे जाने से पहले आपको बता दूं, पहले रोज की तरह गोचर से स्टार्ट करेंगे, पहले पंचांग से फिर गोचर। तो चलते हैं अपने विषय पे। आज सूर्योदय होगा छः सुबह छः बजकर सैतालीस मिनट पर पर होगा। और आज सावन मास की द्वितीया है, शुक्ल पक्ष द्वितीया, जो आपको त्रयोदशी हो जाएगा पाँच बज के बाईस मिनट से। तो गोचर पे चलते हैं। आज सूर्य सिंह राशि में गोचर कर रहे हैं, चंद्र मकर राशि में, मंगल कन्या राशि में, बुध सिंह राशि में, गुरु मेष राशि में, शुक्र कर्क राशि में, शनि कुंभ राशि में, राहु मेष राशि में, केतु तुला राशि में। इसी आधार पर आपको बताएंगे आज का शुभ मुहूर्त जो है, अभिजीत मुहूर्त जो है, सुबह ग्यारह बजकर बावन मिनट से बारह बज के चौवालीस मिनट तक ये अभिजीत मुहूर्त है। ये जो टाइम है ये हरि विष्णु को समर्पित है। इस टाइम में आप जो भी कार्य करेंगे वह सफल होंगे।
अमृत काल जो है रात्रि के नौ बजे से दस बज के पच्चीस मिनट तक। सर्वार्थ सिद्ध योग है दो बज के तैतालीस मिनट से पाँच बज के बावन मिनट तक। रवि योग है आज के दो बज के तैतालीस मिनट से पाँच बज के बावन मिनट तक। विजय मुहूर्त है दो बज के दोपहर के दो बज के सत्ताईस मिनट से लेकर के आपको तीन बज के अठारह मिनट तक। और राहु काल जो है वो आपको सुबह सात बज के अट्ठाईस मिनट से लेकर के नौ बज के पाँच मिनट तक। राहु वास जो है आज उत्तर और पश्चिम में होगा। आज दिशाशूल जो है वो पूर्व दिशा में है। अग्निवास आज पृथ्वी लोक पे है। अब चलते हैं इसी आधार पे आपको राशिफल बताने दूंगा और इसी आधार पे सभी राशि पे क्या-क्या प्रभाव पड़ेगा वो आज हम बताएंगे। सर्वप्रथम सावन मास सोमवार व्रत व्रत जो है सोमवार प्रदोष व्रत है। दामोदर बुध द्वादशी विवाहित मुहूर्त वृषभ मिथुन लग्न मध्य रात्रि ग्यारह बज के इकतीस मिनट से दो बज के तैतालीस मिनट तक। गृह प्रवेश व्यवसाय आरंभ देव प्रतिष्ठा मुहूर्त प्रातः नौ बज के सत्रह मिनट से लेके दस बज के सैंतालीस मिनट तक रहेगी। आज मेष राशि से शुरुआत करते हैं रोज की तरह। मेष राशि वाले आज का दिन आपके लिए विशेष शुभ रहेगा। धन लाभ के साथ साथ संबंधों में निकटता का एहसास होगा। व्यवसाय क्षेत्र में भी सहयोगी वातावरण मिलने से निश्चय ही समय पर कार्य पूर्ण कर लेंगे। पूर्व नियोजित कार्यों के अलावा भी अन्य आय के स्रोत बनेंगे। आज आपके व्यवहार से कुछ ऐसे संबंध बनेंगे जिनसे लंबे समय तक लाभ प्राप्त किए जा सकते हैं। घर में विवाहितों के लिए रिश्ते आएंगे, लेकिन पक्के होने में संशय रहेगा। मनपसंद भोजन, वस्त्र, अन्य सुख मिलने से प्रसन्नता रहेगा। सभी राशि के लिए हम सब मीन राशि के बाद हम उपाय बताएंगे आज का। वृषभ राशि वाले आज का दिन भी आपके लिए लाभदायक रहेगा। फिर भी ध्यान रखें, आज किसी के गलत मार्गदर्शन अथवा गलत फहमी में पड़ने से ला से पड़ने से लाभ के अवसर में किसी अन्य के पास भी जा सकते हैं। धन लाभ भी आपके परिश्रम की तुलना में भी अधिक हो सकता है, परंतु इसके लिए कार्य क्षेत्र पर अनर्गल बातों को छोड़कर लक्ष्य को केंद्रित रख करके कार्य करें। दैनिक उपयोग के खर्च आसानी से निकल जाएंगे। आज कोई आपकी भावुकता का गलत फायदा भी उठा सकता है। आंख बंद कर किसी पर विश्वास ना करें। लंबी यात्रा की योजना बनेगी। आज सभी राशि के लिए जो उपाय बताऊंगा वो मेष राशि के बाद बताऊंगा, सबसे लास्ट में बताऊंगा। mithun राशि वाले, आपका आज का दिन भी अशुभ रहने से अधिक सावधानी बरतने की सलाह है। सेहत का आज विशेष ध्यान रखें। परिवार में बीमारी का प्रकोप अथवा अन्य आकस्मिक दुर्घटना होने की संभावना है। दवाओं पर भी आज अतिरिक्त खर्च पर, करना पड़ सकता है। भोजन की असहमति पेट भोजन पे नियमित करें, स्वच्छ करें। हो सकता है पेट से कोई समस्या समाधान समस्या शुरू हो सकता है, खराबी का कारण बनेगी। कार्य व्यवसाय में भी आज किसी भी खुशामद के बाद भी लाभ के योग बन पाएंगे। पारिवारिक वातावरण आज का अस्त व्यस्त अधिक रहेगा। विद्यार्थी वर्ग पढ़ाई में में आनाकानी करेंगे। जो भी उपाय बताएंगे वो लास्ट में बताएंगे। कर्क राशि वाले, आज आप कार्यों में व्यस्त रहने के बाद भी दिन का भरपूर आनंद उठाने उठाएंगे। मन इच्छित कार्य होने से हास परिहास का वातावरण बना रहेगा। कार्य व्यवसाय में थोड़ा अधिक परिश्रम करना पड़ेगा, लेकिन उसका उचित लाभ भी अवश्य मिलेगा। कार्य स्थल पर लोगों को आपकी शैली पसंद आएगी। अधिकारी वर्ग भी आप भी आप पर कृपा दृष्टि बनाए रखेंगे। आपकी आवश्यकता लोगों को आज अधिक रहने से सम्मान के साथ धन लाभ के अवसर भी मिल मिलते रहेंगे। गृहस्थ में पूर्ण ध्यान नहीं देने से किसी नाराजगी अनदेखी देखनी पड़ेगी, लेकिन कुछ समय के लिए ही रहेगा। और आप जो भी करें ध्यानपूर्वक करें, सबका ध्यान रखते हुए किसको किस काम से किसको अच्छा लगे किसको बुरा लगे वो ध्यान रख के ही काम करें। सिंह राशि वाले, आज का दिन मिश्रित फलदायी रहेगा। दिन के आरंभ में दैनिक कार्यों को पूर्ण करने की जल्दी में कुछ हानि हो सकती है। इसके बाद समय अधूरे कार्य को पूर्ण करने में बीतेगा। मध्याह्न तक परिश्रम का फल ना मिलने से निराशा रहेगी, परंतु संध्या समय धन की आमद होने लगेगी। व्यवसाय में आज विस्तार ना करें, निवेश भी सोच समझ कर ही करें। नौकरी पैसा जातक को कार्यभार बढ़ने से थकान अनुभव करेंगे। घर में मांगलिक आयोजन हो सकता है, कुछ मतभेद के बाद भी शांति बनी रहेगी। कन्या राशि वाले राशि वाले आज के दिन आप किसी न किसी उलझन में फंसे रहेंगे। दिन का अधिकांश समय अनर्गल कार्यों में बर्बाद होगा। आपके मन के विपरीत कार्य करवाने को बाध्य रहेंगे, जिसमें निकट भविष्य में हानि ही होगी। कार्य व्यवसाय में देरी के कारण सौदे निरस्त हो सकते हैं। आज किसी पारिवारिक सदस्य के गलत आचरण के कारण सम्मान में कमी आने की भी संभावना है। क्रोध पर नियंत्रण अति आवश्यक है, वरना उलझने कम होने की जगह ज़्यादा गंभीर बनेगी। धन लाभ आकस्मिक लेकिन अल्प मात्र में ही होगा। तुला राशि वाले आज के दिन आप कार्य व्यवसाय में सहयोग की स्थिति बनने पर उग्र हो सकते हैं। सहयोगी आवश्यकता कामों में, में लापरवाही दिखाएंगे। सभी महत्वपूर्ण निर्णय आपको स्वयं ही लेने पड़ेंगे, जिससे कुछ समय के लिए असमंजस की स्थिति बनेगी। फिर भी इससे किसी वरिष्ठ के सहयोग से बाहर निकल सकेंगे। धन लाभ आज आवश्यकता अनुसार निकलेगी, प्रयत्न करने पर ही होगा। आज आप पुरानी स्मृतियां ताजा होने से कुछ समय के लिए काल्पनिक दुनिया में भी खोएंगे रहेंगे। दाम्पत्य जीवन में अहम के कारण खटास आ सकती है। वृश्चिक राशि वाले आज का दिन आपको आर्थिक रूप से सबल बनाने के लिए में सहयोग करेगा। व्यवसाय में प्रतिस्पर्धा आज कुछ कम करेगी, जिसका फायदा अवश्य उठाएंगे। नौकरी पैसा जातकों को अधिकारी वर्ग का प्रोत्साहन मिलने से आत्मविश्वास बढ़ेगा। आज आप स्वयं के कार्य के साथ भी परिचितों की कार्यों में भी सहयोग करेंगे। घर बाहर के लोग आपकी प्रशंसा अवश्य करेंगे। सरकारी अथवा पैतृक संपत्ति के मामलों में विजय के साथ ही भविष्य के लिए भी लाभ सुनिश्चित होगा। गृहस्थ जीवन में थोड़ा उतार चढ़ाव लगा रहेगा, फिर भी संतोष की अनुभूति होगी। धनु राशि वाले आज आपके दिन अधिक कार्यों में लापरवाही दिखाएँगे, जिससे उचित लाभ मिलने में विलंब के साथ ही ही कमी भी आएगी। स्वयं का काम छोड़ अन्य लोगों के कार्य में रुचि लेना लेना हानि का कराएगा। किसी के झगड़े में टांग ना अड़ाए, मान हानि हो सकती है। आर्थिक उलझने किसी के टोकने पर ही परेशान करेगी। अन्य समय उनको लेकर बेपरवाह ज़्यादा रहेंगे। घर के किसी सदस्य मनमाने व्यवहार के कारण माहौल थोड़ा गर्म हो सकता है। शारीरिक स्फूर्ति आज कम रहेगी। मकर राशि वाले, आज के दिन आपकी मनोवृत्ति सुखो सुख भोग के अधिक रहेगी, जिस वजह से कार्य क्षेत्र पर पूर्ण ध्यान नहीं दे पाएँगे। फिर भी आज धन लाभ के अवसर मिलते रहेंगे। जिस भी कार्य को करने का मन बनाएँगे उनके निर्णय आरंभिक व्यवधान के बाद आपके ही पक्ष में रहेंगे। सरकारी कार्यों में आज किसी के सहयोग मिलने से आगे बढ़ेंगे। सार्वजनिक कार्यों में उचित रहेगी। लंबी धार्मिक तीर्थ स्थलों की यात्रा के प्रसंग बन सकते हैं। पारिवारिक वातावरण लगभग समान ही रहेगा। संतानों को ऊपर खर्च होगा। कुंभ राशि वाले, आपका आज का दिन विषम परिस्थिति वाला रहेगा। दिन के आरंभ में ही कोई अशुभ समाचार मिलने से मन हताश रहेगा। कार्य व्यवसाय में भी आज निराशा ही हाथ लगेगी। ध्यान रहे, आज धन लाभ के लिए किसी के सहयोग एवं मार्गदर्शन की आवश्यकता पड़ेगी, इसीलिए रूखे व्यवहार से बचे से बचे। आज आप केवल व्यवहारिकता के बल पर ही लाभ कमा सकते हैं। घर में भी किसी सदस्य के हाथ नुकसान होने की संभावना है, हो स, इसको अनदेखा करना ही बेहतर होगा, अन्यथा पहले से ही उग्र वातावरण अधिक गंभीर हो सकता है। मीन राशि वाले, आज के दिन आपको आकस्मिक धन लाभ कराएगा। आज दिन आज जिन कार्यों अथवा व्यवहारों में उम्मीद नहीं रहेगी उनसे भी आकस्मिक लाभ होने की संभावना है। व्यवहार में थोड़ी चंचलता रहने से आसपास के लोग सहज अनुभव करेंगे, फिर भी मसखरा स्वभाव आपकी उदंडता पर पर्दा डालेगा। पारिवारिक सदस्य तीर्थ स्थल की यात्रा पर जाने की योजना बनाएंगे। इसके लिए खर्च अद, इसके लिए अधिक खर्च की कर, भी करना पड़ेगा। आज सामर्थ्य से अधिक खर्च करने पर आर्थिक उलझनों में में पड़ सकते हैं। कार्य व्यवसाय में रुचि आती, मंदी के बाद अति गति आएगी। धन लाभ प्रचुर मात्रा में आपके लिए ये श्रावण मास के लास्ट सोमवारी बहुत ही अच्छा रहेगा। आज सभी राशि के लोगों को शिव मंदिर जाना बहुत ही जरूरी है। आज जिन्होंने जो मैं दो महीने से बोल रहा हूँ, रुद्रा अभिषेक करवा लीजिए, महामृत्युंजय करवा लीजिए, जो आदमी भी सज्जन नहीं करवाएं अभी तक, वो कल लास्ट दिन है, जरूर आप करवा लें। अगर नहीं आप सामर्थ्य करवाने तो कम से कम पंचामित्र बना लीजिए, तिल जौ अक्षत उसी में डाल दीजिए और उसमें 21 बेलपत्र से बेलपत्र पे पे आप रोली और हल कुमकुम से हल्दी से तिलक करके उस पर थोड़ी थोड़ी चावल डाल करके और महामृत्युंजय मंत्र से आप वो जल अभिषेक करके और ये चढ़ाएं। इससे आपको बहुत लाभ मिलेगा। और किसी बुजुर्ग महिला अगर हो या बुजुर्ग पुरुष, तो आ, आज जो है महिला और पुरुष दोनों को आप जरूर कुछ न कुछ खाने पीने का सामान दें। आज जरूर महिलाओं का आशीर्वाद लेना चाहिए, इससे आपको बहुत लाभ मिलेगा। अगर कोई सुहागन मिले तो उनको आप जैसे मेहंदी हो गया, हरी चूड़ी हो गया, ऐसे अगर छोटी बच्ची हो तो उनको कुछ खिलौना दें, ऐसे कुछ न कुछ आप करते रहें। और गाय को गुड़ और चना जरूर खिलाएं, इससे बहुत ही लाभ मिलेगा। हो सके तो अनाथ आश्रम में भी आज कुछ न कुछ जरूर दान करें, इससे आपको साल भर तक आपको आपके लिए बहुत लाभदायक सिद्ध होगा। इस आप लोग को श्रावण मास के अंतिम सोमवार की की हार्दिक बधाई, शुभकामना। आप लोग को ये मंगलमय हो। इसी के साथ अपनी वाणी को यहीं पे विराम देता हूँ। राधे राधे। अगर चैनल को लाइक नहीं किए, सब्सक्राइब ना किए तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए। राधे राधे।